नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कंगारू के चेन लुब्रिकेंट के बारे में। अमेजॉन से मैंने जो है इसका चार नग मंगाया, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, ठीक है। तो ये बॉक्स कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा, इसको हम लोग जो है फेंक देते हैं यहाँ पर। नाउ इसमें से जो है दोस्तों मैंने यहाँ पर एक नग जो है निकाल लिया है। नाउ आप लोगों ने देखा होगा अमेजॉन के कमेंट सेक्शन में बोलते हैं कि पाइप नहीं आया इसके साथ में, तो देख लो गाइस सबके अंदर पाइप लगा हुआ है, एक, दो और तीन, चार, ठीक है, सबके अंदर में पाइप जो है आप लोगों को देखने को यहाँ पर मिल जाता है। नाउ एक और चीज़ मैं बता दूं, इसका यूज़ review जो है मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आगे चल के जो है कुछ टाइम बाद यहाँ पे दे दूंगा। अभी जो है मैं इसको अप्लाई करता हूँ। नाउ एक और चीज़ मैंने देखी, लोग बोलते हैं कि भाई ये जो है आ, मतलब आ, मुश्किल से 200 किलोमीटर 300 किलोमीटर चलता है। तो भाई मतलब अगर आप देखें तो कायदे से आपको 300 किलोमीटर के अंदर जो है लुब्रिकेंट जो है मारना चाहिए, तो उस हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एक और चीज़ यहाँ पर निकलती है, हो सकता है कि ये सस्ता है तो थोड़ा कम चले, लेकिन मुझ जैसे दोस्तों थोड़े बहुत हैवी राइडर हूँ मैं यहाँ पे लगभग साल में मेरी जो है बारह से तेरह हज़ार किलोमीटर बाइक चल जाती है, ठीक है। तो उस हिसाब से दोस्तों मैं अगर यहाँ पे महंगे महंगे वाले चेन लुब्रिकेंट डालूंगा तो मेरी पूरी की पूरी जो है जेब यहाँ पे ढीली हो जाएगी। तो उस हिसाब से काफ़ी ज़्यादा सही है, कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा कम यहाँ पे पड़ती है। आप देख सकते हैं चार जो डब्बे हैं मैंने अराउंड आठ सौ सत्तर रुपये के मंगाए हुए हैं, जिसमें पाँच सौ रुपये जो है दोस्तों मेरे पास एक कूपन पड़ा हुआ था जो कि मैंने क्रेडिट कार्ड के उससे लिया हुआ था रिवॉर्ड पॉइंट से। तो मेरे को जो है ये चार थ्री सेवेंटी सिक्स रुपीज़ के पड़े यहाँ पर। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, पता है मार्केट में जो आप दुकान से लेने जाओगे ना, ये लोग बहुत चालू हैं यार, हमेशा छोटी डिब्बी रखेंगे, कोई भी लुब्रिकेंट का जो है ना छोटा वाला रखेंगे 120 एमएल का, जो कि 160 185 ऐसे रुपए का भेजेंगे। उनको पता है कि ये दे देंगे तो ये लोग जो है खरीदेंगे नहीं, ठीक है। तो एक चेंज, एक लुब्रिकेंट लगभग जो है एक डब्बा आप लोगों को मान के चलो लगभग तीन से चार बार जो है आप लोग यहाँ पे चेन लूब यहाँ पे कर सकते हैं। एंड बाय the way मैं जाने वाला हूँ राजस्थान में बाइक से अपने दोस्त की शादी में, तो उसमें मुझे दोस्तों यहाँ पे लगेगा ये वाला डब्बा। तो ये जो बड़ा आधा लीटर का जो डब्बा होता है ना, मैं हमेशा ले जाता हूँ, इसको मैं ट्राई करता हूँ यहाँ पे दोस्तों। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि हमेशा जो ओपन चेन होती है उसमें आप चेन लुब्रिकेंट यूज़ कीजिए, because chain lubricant जो होता है बहुत ही कम उस पर जो है धूल मिट्टी चिपकती है। जो क्लोज चेन होती है वहाँ पे जो है आप ऑयल लगा सकते हैं ऑयल पे, क्योंकि मिट्टी बहुत ज़्यादा चिपकती है, लेकिन क्योंकि आपका पूरा चेन का स्प्रॉकेट जो है यहाँ पे कवर्ड है तो इसमें धूल मिट्टी सिर्फ वो चेन के उस प्लास्टिक पार्ट को लगेगी, मतलब मडगार्ड जो बोलते हैं या फिर प्लास्टिक गार्ड जो चेन पर लगा होता है उसको जो है लगेगी, ठीक है। तो इसलिए ऐसी ओपन चेन बाइक्स पे जो है यही आपको जो है यहाँ पे यूज़ करना चाहिए। नाउ मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, ये जो है मुझे दिल्ली से मिला हुआ है, ठीक है, मतलब दिल्ली से आया हुआ है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। नाउ एक और चीज़, इसको लगाने से पहले जो है आप लोग चेन क्लीनर जो है लगा के रखें। मैंने जो है अभी as of now chain cleaner दो दिन पहले ही लगा के रखा था, दो दिन से मेरी बाइक जो है यहाँ पे खड़ी हुई है। तो अब मैं जाके जो है इसको लूप करूँगा और फिर जो है मैं यहाँ पे अपनी बाइक को चलाऊँगा, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स से पढ़ लेना दोस्तों, अभी नहीं तो एक दो दिन बाद पढ़ लेना, because मैं थोड़ा जो है अपडेट आप लोगों को जो है धीरे धीरे करके यहाँ पे दे दूंगा। नाउ मेरे लिए दोस्तों उतनी बड़ी बात नहीं है, क्योंकि मेरे को पता रहता है कि चलो अब जो है चेन लुब्रिकेंट का टाइम है, जैसे ही थोड़ा स्टॉप लिया मैं तुरंत जो है यहाँ पे चेन लुब्रिकेंट कर देता हूँ अराउंड 200-300 किलोमीटर पे। तो मेरे लिए कोई एज सच उतना बड़ा वो नहीं है, लेकिन मैंने देखा है बहुत सारे आलसी लोग रहते हैं जो कि चेन लुब्रिकेंट नहीं करते और सोचते हैं कि भाई ये जो है 500-800 किलोमीटर चल जाए। गाइस ऐसा नहीं होता है, ज़्यादा से ज़्यादा 200 से 300 किलोमीटर की जो है एक बार में लूब करोगे तो वो चल जाएगा। उसके बाद आपको जो है अगर आपको चेन की हेल्थ बचानी है तो ये जो है करते रहिए, because एक बार अगर आपकी चेन बिगड़ गई ना तो फिर हम काफ़ी अच्छा खासा मोटा खर्चा जो खर्चा है आप लोगों को यहाँ पे आ सकता है। नाउ मैं बात करूँ दोस्तों, क्या ये आउटसाइड मार्केट अवेलेबल है? बिल्कुल नहीं, ये अवेलेबल नहीं है। दुकानदार ऐसा बड़ा पैक रखते भी नहीं है, छोटा वाला भी जो है कंगारू का जो है यहाँ पे इनका है ही नहीं। और जहाँ तक मुझे ऐसा लगता है दोस्तों, बहुत सारे जो है ऐसे आप लोगों को माइक्रो ब्रांड्स जो है देखने को मिल जाएंगे, जो कि मुझे लगता है एक बड़ा सा कैन लेते हैं और अपनी ब्रांडिंग करके जो इसके अंदर बंद करके भेजते हैं। But anyway it's a very good product. MRP can be seen, चार सौ पच्चीस रुपए का एक ये बता रहा है, ठीक है, और ये मुझे आठ सौ सत्तर रुपए के चार यहाँ पे पड़े हुए हैं। तो कॉस्ट पर यूनिट काफ़ी ज़्यादा कम आती है। अगर कोई बोले कि भाई रेंज कम है तो भी उस हिसाब से जो है, मतलब इसकी जो चलने की रेंज है कम है, तो भी उस हिसाब से काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी जो है यहाँ पे ये चल, चल जाता है।